ओम्शान्ति प्रतमान समय हम सभी जानते हैं कि दिन प्रति दिन नेंद की कॉलिटी और नेंद का समय कम होते जा रहा है ऐसी स्थिति में जो परंपिता पर्मात्मा श्यू बाबा ने हमें बताया है अगर स्थिति में सोएंगे तो हमें सपने भी बुरे नहीं आएंगे और हम बहुत ही गहरी शान्त चित नेंद का अनुभूती करेंगे और फिर जिस स्थिति में सोए थे उसी स्थिति में हम उठते ही उन संकल्पों के साथ उठेंगे इसलिए इस योग निद्रा में हमने इस प्रकार से उसको किया है कि हम दिरे दिरे अपने कारोबार से और दिन भर के विचारों से मुक्त होकर अपने इस शरीर की उर्जा को भी समेट कर बाबा की गोदी में जाकर फिर बाबा हमें सुला रहे है और सुलाते सुलाते जैसे एक मा अपने बच्चे को लोरी गाती है उसी प्रकार बाबा हमें लोरी गाकर सुला रहे है उस लोरी में बाबा हमारे अंदर हमारे जो ओरिजनल संसकार है उन विचारों को बाबा हमारे अंदर डाल रहे है और यह बहुत ही स्रेश्ट अवस्ता है इसके बहुत ही मिरैकल रिजल्ट है इसलिए सोते समय योग निद्रा में माना इस अवस्ता में अगर हम सोएंगे तो बहुत ही सुन्दर हमारे संसकारों में परिवर्तन अपने आप आता जाएगा क्योंकि जो वो शब्द है वो subconscious mind सोते समय जो जागरुत होता है वो catch कर लेता है और वो आपने आप काम करना शुरू कर देता है तो हर दिन अगर इसको 45 दिन तक हम continue इनी संकल्पों के साथ सोएंगे तो बाबा ने जो लोरी में वो गाई है उसके बहुत सारे संकल्प साकार हो जाएंगे हमारे जीवन में ये शान्त जित निर्मल निच्चल आत्मराजा बहुत ही शान्त मिस्तिते में अपनी दोनों आखे धीरे से बंद कर दिजिए अपने इस अमुल शरीर को बहुत ही सात्वित्ता से सुला दे सुपाइन पूजिशन में बेख जाए मैं मैं एक नई सुनहरी सुबह की तैयारी में सो रहाओं अपनी सर्वशक्तियों को धीरे धीरे पैरों के अंगुलियों से समेट रहाओ आत्मा की सर्वशक्तिया उपर की ओर आ रही है और उपर पूरे समग्र शरीर से इस उर्जा को समेट कर आज तक का सभी पेटी बिस्तरा समेट लिया है अब मैं मुक्त होकर संपूर्न निचिन धोकर जा रहा हूँ अपने सुक्ष मशरीर से अपने वतन की ओर बाब दादा की गोदी में बाबा की गोदी में सरग कर बाबा की सुखद मकमली गोदी का स्पर्श महसूस कर रहा हूँ बाबा अपने रूई जैसे मकमली हातों से मेरी मस्तग पर हात गुमार्य है मेरी मस्तग पर अकुम पर बालो में और इसी सुखद अनुबोती में मैंने चिंतों कर गहरी मूद में प्रवेश कर रहा हूँ मन बहुत शांत हुए बहुत शांत संपूर्ण शांत बाबा नोरी गा रहे है मेरे कानों में शब्द पड़ रहे है और मेरे अंतरमन की गहराई तब यह शब्द जाकर पहुँचे है हे मेरे लाल हे मेरे राजा बच्चे तुम एक दिन सारे विश्व का आधार बनोगे तुम रूहानी जुम्बक हो तुम सब के माबाप के समाम रहें दिल और प्यार के सागर हो तुम्हारा स्वभाव बहुत सात्विक और मीठा है तुम संपूर नसतो प्रधाम बन चुके हो तुम्हारे चेहरे की दिव्यमुस्काम अनेकों को शांती प्रधान करती है तुम बहुत ही चुस्त और सदा जागरुक हो तुम्हार पुरिशारती महारती हो तुम एक तेजो में दिव्यदै दिव्यमान सतो प्रधाम तेजस्वियात्मा हो तुम्हार आतेज पूरे संसार में भेल रहा है तुम सोए हो तो भी तुम्हार आतेज आत्माउं को प्रकाश दे रहा है तुम बाप के सिर मोर हो बहुत ही लागले और वारी सो बहुत बहुत सुन्दर और सुखद अनवुती देने वाले चार और हरे भरे बगीचे के बीच में एक भवन में बैटकर तुम अनेक आत्माउं को नजर से निहाल कर रहे हो आत्माएं तुखद दो कर स्वस्वरू और बाप के प्यार में खोई जा रही है तुमारी दृष्टी अनेक आत्माउं को निहाल कर रहे है नजर से निहाल कर रहे है नजर से निहाल तुम रुखानी आकर्शन का केंद्र बन गए हो तुम रुखानी चुम्बक बन चुके हो तुम रुखानी चुखानी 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 तुम रुखानी चुके है प्रेश से रही है विक है पूपानी झाल झाल झाल